तो रिसेंटली पंद्रह हज़ार में ये तीन नए फ़ोन लॉन्च हुए हैं जिन्हें आप पंद्रह हज़ार के नीचे खरीद सकते हो। एक है Poco X6 Neo, एक है सैमसंग का F15 5G और एक है Realme का 12 5G। कौन सा आपको चूज़ करना चाहिए वही जानते हैं बहुत सिंपल तरीके से। पहली बार इस चैनल पर है तो मेरा नाम है Prabh virk, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। पहले प्राइसिंग को निपटा लें। पोको वाले आपको आठ जीबी रैम दे रहे हैं लेकिन आपसे सोलह हज़ार रुपये लेंगे और ऑफर में ये फोन पंद्रह हज़ार का मिल जाएगा। रियलमी वाले आपको शो कर रहे हैं सत्रह हज़ार, लेकिन जैसे इसे कार्ट में ऐड करते हो तो ये फोन पंद्रह हज़ार का मिल जाएगा और ये छह जीबी रैम आपको दे रहे हैं। वहीं पे सैमसंग के दो वेरिएंट है, एक तो सस्ता वाला है जिसमें चार जीबी रैम आपको मिल रही है लेकिन वो तेरह हज़ार का है और वो फोन आपको नहीं खरीदना है, उसका रीजन आपको वीडियो में बताऊंगा। तो आपको इसमें छह जीबी रैम वाला वेरिएंट लेना है जो आपको चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये का पड़ जाएगा। तो इस तरीके से इन तीनों फोन की प्राइसिंग है, लेकिन सैमसंग वाला थोड़ा और महंगा पड़ता है क्योंकि बॉक्स के अंदर आपको सिर्फ केबल और फोन मिलता है, मतलब कवर नहीं है और इवन चार्जर भी आपको बॉक्स में नहीं मिलता, तो आपको चार्जर भी अलग से खरीदना पड़ता है। बट पोको और रियलमी का मस्त है क्योंकि आपको बॉक्स में कवर, चार्जर, केबल सब कुछ मिलता है। इवन पोको का तो कवर भी देखो, वो भी एक सिलिकॉन टाइप का है, ये थोड़े टाइम बाद पीला भी नहीं पड़ेगा। ये दोनों ब्रांड बहुत अच्छा कर रहे हैं। इवन डिस्प्ले पे ना ये ब्रांड स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लगा के देते हैं, तो पहले दिन ही आपको टेम्पर ग्लास ढूंढना नहीं पड़ेगा। ये चीज़ सैमसंग के अंदर नहीं मिलती। तो हाँ, ये दोनों फोन जितने के आप खरीदोगे उतने के ही पड़ेंगे, लेकिन सैमसंग के अंदर आपको पहले दिन ही टेम्पर लगवाना पड़ेगा, कवर लेना पड़ेगा, चार्जर लेना पड़ेगा, तो हाँ वो फोन थोड़ा महंगा पड़ जाता है। तो बॉक्स कंटेंट के अंदर देखा जाए पोको और रियलमी आगे है, सैमसंग वाले पीछे रह जाते हैं। अब डिजाइन की बात करें तो ये सब्जेक्टिव है, किसी को भी कोई भी अच्छा लग सकता है। तीनों ही प्लास्टिक बैक लेके आते हैं, लेकिन रियलमी और रेडमी के अंदर आपको मैट फिनिश मिलती है। वहीं पे सैमसंग जो प्लास्टिक लेके आता है वो ग्लॉसी फिनिश है, तो उस पर काफी ज्यादा फिंगरप्रिंट आ जाते हैं, उसे बार बार साफ करना पड़ता है। और इवन साइड से भी देखोगे तो तीनों ही फ्लैट एजेस लेके आते हैं। इसमें पोको सबसे पतला है और सैमसंग इसमें सबसे मोटा मिलता है, लेकिन हाँ भाई सब में आपको साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर है, बट पोको वालों ने जो फिंगरप्रिंट दिया वो बहुत ही फास्ट और नेक्स्ट लेवल काम कर रहा है। फिर रियलमी का आता है, वो थोड़ा सा स्लो है लेकिन काम मस्त कर रहा है और हर बार कर रहा है। सैमसंग का स्लोएस्ट है और कई बार बीच बीच में वो काम करना भी बंद कर देता है। तो हाँ, फिंगरप्रिंट की ये कहानी है कि पोको सबसे बढ़िया है, फिर उसके बाद रियलमी है, फिर सैमसंग तीसरे नंबर पे आता है। इवन वेट भी चेक करोगे पोको सबसे हल्का है, बहुत कंफर्टेबल है, सिर्फ 175 ग्राम का है। फिर उसके बाद रियलमी चेक करोगे तो वो 192 ग्राम का है और सैमसंग वाला सबसे भारी है, 217 ग्राम का आपको मिलता है। हाँ, इसका एक और रीजन हो सकता है कि सैमसंग के अंदर आपको एक हज़ार एम एच ज़्यादा बैटरी मिलती है इन दोनों के कंपैरिजन में। बट जैसे मैंने कहा डिजाइन सब्जेक्टिव है, किसी को भी कोई भी अच्छा लग सकता है, बट हाँ डिजाइन के अपने अपने पॉजिटिव है और पोको वाला डिजाइन के अंदर सबसे कंफर्टेबल आपको मिलता है, ये चीज का ध्यान रखना। इवन डिस्प्ले के अंदर भी वैसे तो सैमसंग और पोको ने दोनों ही आपको एमोलेड दिए है, रियलमी ने एलसीडी डिस्प्ले आपको दी है, लेकिन पहले बेजल्स आप चेक करो यार, पोको के बेजल्स नेक्स्ट लेवल है, बहुत यूनिफॉर्म है, ऐसा फील होता है कि साइड में है ही नहीं। वहीं पे रियलमी सेकंड नंबर पे आता है बेजल्स के अंदर और सैमसंग तो भाई नॉच भी लेके आता है और बेजल्स भी उसके थिकेस्ट आपको मिलते हैं। और कंटेंट वॉचिंग में ये आपको फील होता है कि भाई पोको में एक तो एमोलेड भी है और बेजल्स भी बहुत मस्त है, तो इस पे व्यूइंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो जाता है। वहीं पे रियलमी में एलसीडी है तो इसकी वजह से वो कलर्स और ब्लैक्स तो उतने अच्छे आपको नहीं फील होंगे, लेकिन पंचोल थोड़ी आपको मॉडर्न जरूर फील होती है। सैमसंग के कलर्स और ब्लैक्स तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन नॉच की वजह से थोड़ी सी डिस्प्ले ना पुरानी फील होती है। वैसे कंटेंट देखने में सैमसंग की डिस्प्ले भी अच्छी है। वैसे सैमसंग वाले रिफ्रेश रेट में रह जाते हैं, सैमसंग के अंदर नाइंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, वहीं पे आपको रियलमी और पोको के अंदर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो ये ज्यादा यूज करने में स्मूथ फील होते हैं। तो ओवरऑल अगर डिस्प्ले को रैंकिंग देनी है, पोको वाला नंबर वन पे है क्योंकि इसके बेजल्स कमाल के हैं, ब्राइट है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी भी है और दिखने में बहुत कमाल की फील होती है। सेकंड नंबर पे आप सैमसंग रख सकते हैं क्योंकि इसमें भी आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल रही है। थर्ड नंबर पे एलसीडी की वजह से Realme वाला नीचे रह जाता है, लेकिन Realme वाले आगे निकलते हैं, वो है साउंड क्वालिटी के अंदर। देखो Realme के अंदर बॉटम में टॉप में दोनों में आपको ऊपर नीचे स्पीकर मिलते हैं, यानी ड्यूल स्पीकर है और हेडफोन जैक भी है। वहीं पे सैमसंग और पोको के अंदर सिंपल नीचे सिंगल एक स्पीकर आपको मिलता है, ऊपर कोई भी स्पीकर नहीं है। तो हाँ, इसके अंदर Realme वाला एकदम ही आगे निकल जाता है। बट हाँ, पोको वालों ने भी अच्छा काम किया है, डॉल्बी एटमॉस का एटलीस्ट सपोर्ट दिया है इवन स्पीकर्स के अंदर भी। सैमसंग के अंदर भी डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है, लेकिन वो सिर्फ ईयरफोन्स के अंदर काम करता है। तो अगर रैंकिंग देनी है, Realme वाला सबसे टॉप में स्पीकर में, सेकंड नंबर पे पोको, फिर थर्ड नंबर पे आपको सैमसंग चूज करना है। इवन सॉफ्टवेयर के अंदर भी देखो Realme और सैमसंग दोनों ही एकदम लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन पे चल रहे हैं, जो है एंड्रॉइड 14। वहीं पे पोको वालों ने पता नहीं क्या किया है, अभी लॉन्च किया है फोन, फिर भी अभी ये फोन एंड्रॉइड 13 पे चल रहा है। और अपडेट सपोर्ट के अंदर सैमसंग वाले हर बार ही अच्छा काम करते हैं, चार मेजर अपडेट इन लोगों ने प्रॉमिस किए हैं। वहीं पे पोको और Realme के अंदर आपको सेम मेजर अपडेट सपोर्ट है, दो मेजर अपडेट मिलेंगे और तीन साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। तो अपडेट सपोर्ट के अंदर डेफिनेटली सैमसंग वाला आगे है, फिर Realme वाला है, फिर पोको कहीं पे आता है क्योंकि अभी एंड्रॉइड 13 पे चल रहा है और ये कहीं जाके एंड्रॉइड 15 तक ही पहुंच पाएगा। खैर पोको वालों की एक चीज अच्छी है, सॉफ्टवेयर में आपको एड्स वगैरह नहीं मिलती, कुछ भी आपको ऑफ करने की जरूरत नहीं है। हाँ, ब्लोटवेयर मिलता है जिसे आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। वहीं पे सैमसंग के अंदर आपको एक बैनर मिलता है जिसमें एड्स आती हैं और काफी ब्लोटवेयर है, उसे भी आपको ऑफ और अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। Realme के अंदर सबसे ज्यादा एड्स आती हैं और सबसे ज्यादा आपको ब्लोटवेयर मिलता है। तो हाँ, तीनों के अंदर ही आपको साफ सफाई और थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है। वैसे फीचर्स के अंदर क्योंकि सैमसंग के अंदर आपको सिक्योर फोल्डर नहीं है तो आपको बहुत सारे फीचर नहीं मिलते हैं। वहीं पर Realme और पोको के अंदर आपको app lock, dual apps, app hide जैसे फीचर सारे मिल जाते हैं। वैसे तीनों में ही आप चुपके से यानी साइलेंटली कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो हाँ, अगर सॉफ्टवेयर के अंदर रैंकिंग देनी है तो भाई मेरे लिए Realme सबसे आगे रहेगा। थोड़ी सी मेहनत क्योंकि सब में करनी पड़ रही है तो इसमें भी आपको करनी पड़ेगी, लेकिन ये लेटेस्ट है और दो मेजर अपडेट मिलेंगे और तीन साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे और फीचर्स भी सारे हैं। अब आप पूछोगे सैमसंग वाला क्यों नहीं, क्योंकि इसमें तो चार मेजर अपडेट सपोर्ट है, लेकिन वो हैंडल नहीं कर पाएगा। आपको मैं परफॉर्मेंस के अंदर वो शो करना चाहता हूँ। तीनों में ही आपको मीडियाटेक का प्रोसेसर मिलता है, लेकिन पोको के अंदर मीडियाटेक का 6080 प्रोसेसर है, Realme और सैमसंग के अंदर मीडियाटेक का 6100 प्लस प्रोसेसर है। पहले आप एन टू स्कोर्स देख लो, इवन 6080 के बाद भी पोको वाला हाईएस्ट आपको एन टू स्कोर्स देता है, फिर Realme वाला है और सबसे कम आपको सैमसंग के अंदर मिलते हैं। और जैसे ही स्कोर्स आ रहे हैं वैसे ही आपको परफॉर्मेंस मिलेगी। हम इवन हैवी ऐप्स भी लॉन्च करते हैं, पहले हमने बीजीएमआई लॉन्च किया, हल्की सी स्पीड इंक्रीज करते हैं एंड यहाँ पे भी आपको वही चीज दिखती है। पोको वाला सबसे तेज है, फिर Realme वाला है, फिर सैमसंग सबसे आखिरी में आता है। एक और बड़े गेम को लॉन्च कर लेते हैं, सीओडी लॉन्च करते हैं, स्पीड इंक्रीज करते हैं, यहाँ पे भी सेम रिजल्ट, पोको वाले से जल्दी लॉन्च करता है, फिर Realme वाला, फिर सैमसंग। तो ये चीज आई थिंक आपको भी पता थी, सैमसंग वाले परफॉर्मेंस के अंदर बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं एंड वो चीज आपको रिजल्ट्स के अंदर भी दिख रही है। एक और एग्जांपल देना चाहता हूँ कि सैमसंग कितना स्लो है। इसमें नेविगेशन के अंदर मैं जेस्चर जैसे सेलेक्ट करता हूँ तो देखना वो कितनी देर बाद वो चीज इंप्लीमेंट होती है, इतना ज्यादा ये फोन स्लो है। और दूसरा रीजन है पता नहीं ये फोन इतने अपडेट हैंडल कर पाएगा कि नहीं, क्योंकि अभी एंड्रॉइड 14 के अंदर ही ये हाल आपको मिलता है। तो परफॉर्मेंस के अंदर पोको वाला फर्स्ट नंबर पर आ रहा है, सेकंड नंबर पे Realme, थर्ड नंबर पे आपको सैमसंग चूज करना है। वैसे अभी तक आपको ये वीडियो भी अच्छी लग रही है तो लाइक एंड शेयर को भी चूज कर लेना, इससे ये वीडियो भी चल जाएगी। अब हम कैमरा जो इंपॉर्टेंट चीज है उसकी बात करने जा रहे हैं। देखो पोको और Realme के अंदर एक ही सिंगल कैमरा जो है 108 है।
MP का। सैमसंग के अंदर आपको 50 एमपी का मेन और 5 एमपी का अल्ट्रा वाइड मिलता है। मेन कैमरे को कंपेयर करोगे पोको और रियलमी के अंदर डेफिनेटली आपको फील होगा कि डिटेल्स ज़्यादा है जूम करने पे, लेकिन ये गोरा करते हैं। सैमसंग के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, सैमसंग के स्किन टोन्स बहुत अच्छे हैं। इवन पोको और रियलमी के अंदर एक और दिक्कत है कि ज़्यादा ब्राइट कर देते हैं सीन को। सैमसंग लाइट कंट्रोल भी बहुत बेटर करता है और पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर ये चीज़ आपको और अच्छी दिखेगी कि Samsung light control, skin tones, colours बहुत अच्छे रखता है। और लो लाइट के अंदर तीनों के अंदर ही मुझे ऐसा फील हुआ कि डिटेल्स की कमी है। हाँ, 108 एमपी होने के बावजूद भी रियलमी और पोको स्ट्रगल करता है, लेकिन सैमसंग के यहाँ पे भी कलर, स्किन टोन्स आपको बहुत अच्छे फील होंगे। पोको इन तीनों में लो लाइट के अंदर सबसे वर्स्ट काम कर रहा है। वैसे वीडियो बनाते हो मेन कैमरे से, तीनों ही ten eighty P thirty F P S बनाते हैं एंड वो काइंड ऑफ आपको सेम स्टेबिलिटी देते हैं। तो यह सैमसंग में मेन कैमरा सबसे अच्छा है। इवन एडवांटेज सैमसंग में एक और है, अल्ट्रा वाइड भी आपको मिलता है फाइव एमपी का। येस, डिटेल्स नहीं है बट यहाँ पे भी सैमसंग कलर्स और स्किन टोन्स बहुत अच्छे रखता है। अब ये तो बात हो गई इन तीनों के पीछे वाले कैमरे की। सामने वाले कैमरे का क्या, सिक्सटीन एमपी का आपको पोको के अंदर सेल्फी कैमरा मिलता है, सैमसंग में थर्टीन एमपी का है और रियलमी के अंदर सिर्फ एट एमपी का सेल्फी कैमरा है। लेकिन आप फोटो ध्यान से देखना, इवन रियलमी में एट एमपी है बट डिटेल्स के अंदर ये खराब नहीं है। पोको के अंदर भी आपको स्किन टोन्स और डिटेल्स मिल जाएंगी। सैमसंग काफी स्ट्रगल कर रहा है इस चीज में। इवन लो लाइट के अंदर भी तीनों काफी ज्यादा स्ट्रगल करते हैं, बट यहाँ पे सैमसंग सबसे खराब काम करता है। तो सेल्फी कैमरे के अंदर हैरान हुआ, एट एमपी का होने के बावजूद भी रियलमी अच्छा काम कर रहा है। लो लाइट के अंदर तो तीनों ही खराब है, इतना कुछ खास काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन दिन के अंदर अच्छी लाइट कंडीशन में सैमसंग ने सेल्फी कैमरे में पता नहीं क्या किया, इसे बेहतर करने की जरूरत थी। अब जो चीज बेहतर की है वो है छह हजार एम एच की इसमें आपको बैटरी मिलती है। यस, चार्जर आपको अलग से खरीदना पड़ता है, लेकिन बैटरी लाइफ ट्रस्ट मी बहुत ही कमाल की है, क्योंकि आप हैवी टास्क करने वाले नहीं हो एंड दो दिन आप आराम से इस पे निकाल सकते हो। वहीं पे रियलमी और पोको के अंदर भी आपको पांच हजार एम एच की बैटरी मिलती है, बट अलग अलग चार्जर है। रियलमी 45 वॉट का चार्जर लेके आता है और पोको 33 वॉट का चार्जर लेके आता है। बट मेरे हिसाब से ओवरऑल अच्छा एक्सपीरियंस आई थिंक रियलमी वाले आपको दे देंगे। हैवी टास्क भी इस पे आप कर पाओगे सैमसंग के कंपैरिजन में, और पांच हजार एम एच की बैटरी कम नहीं होती और बॉक्स के अंदर आपको चार्जर भी मिलता है। इवन नेटवर्क के अंदर भी तीनों 5G फोन है, 5G एकदम मस्त चल रहा है। तीनों में ही आपको दो माइक मिल रहे हैं एंड कॉल क्वालिटी भी बहुत मस्त है। अब आखिरी में यही सवाल रहता है, आई थिंक आप बहुत कंफ्यूज हो चुके हो कौन सा फोन आपको चूज करना चाहिए। तो तीनों के ही मैंने पॉजिटिव साइड बाय साइड लिख दिए हैं। देखिए पंद्रह हजार और 5G फोन, ये दोनों का जब मिलाप होता है ना तो आपको काफी नेगेटिव मिलते ही हैं, कोई भी फोन एकदम परफेक्ट नहीं मिलेगा। तो अब आपको डिसाइड करना है जो भी पॉजिटिव मैंने जिस फोन के लिखे हैं क्या आपके लिए वो बहुत मायने रखते हैं। तो जिस फोन का पॉजिटिव आपके लिए सबसे अच्छा है वो फोन आपके लिए बना है एंड उसके हिसाब से आप फोन डिसाइड कर सकते हो। खैर हो आप लोग डिसीजन ले चुके होंगे एंड ऐसी मैं वीडियोस बनाता हूँ जहाँ पे आप आसानी से डिसीजन ले सको। तो प्लीज यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कर देना। कोई भी सवाल रह गया अभी भी इन तीनों फोन को लेकर तो कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.